Kent देता है सबसे सुद्ध पानी, ये तो आपने सुनाई होगा, और हो भी सकता है कि आप एक Kent का RO Water Purifier करिदने का plan भी बना रहे हो, जैसा कि मैंने थमनेल में बताया हुआ है कि अगर आप Kent का Elegant RO Water Purifier लेना चाहते हैं तो ये वीडियो जरूर देखिए, वरना हो सकता है कि आप का पैसा टोटली बरबाद हो जाए हलो फ्रेंड्स मेरा नाम है देव और मैं स्वागत करता हूं आप सभी को देव रिभीव यूट्यूब चैनल पर जहां पर आपको हमेशा इंफॉर्मेटिक कंटेंट्स ही मिलते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का डिसकेशन केंट एलिगेंट के उपर केंट एलिगेंट का जो भी भाई भतिजा है उन सब के बारे में डिसकेशन होगा जैसा कि केंट एलिगेंट कॉंपक्ट, केंट एलिगेंट लाइट, केंट Elegant Plus Kent Elegant Alkaline और Kent Elegant Copper सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ Kent Elegant Light से Kent Elegant Light का स्पेसिफिकेशन में RO प्लस UF प्लस TDS कंट्रोल दिया हुआ है According to me जिनके यहाँ पानी का TDS थोड़ा ज्यादा है मतलब के 700 या 700 से उपर है उनके लिए यह प्रोड़क्ट ठीक है मेरे इसाब से इस प्रोड़क्ट का रेटिंग 8.6 आउट ओफ 10 है अगला जो मॉडल मैं डिसकस करने वाला हूँ वो है Kent Elegant Compact जिस तरह हम लोग देखे हैं कि Kent Elegant Light है यह लगभग उससे मिलता जुलता प्रोड़क्ट है इसमें RO प्लस UX प्लस TDS कंट्रोल दिया हुआ है साथ में UV in tank दिया हुआ है अब UV in tank देखकर बहुत ज़्यादा लोग यह confused होते हैं कि इसमें UV भी दिया हुआ है लेकिन बात कुछ अलग है यह tank में LED देने से फायदा यह होता है कि after purification जो पानी है उसको ज़्यादा देख तक स्टोर किया जा सकता है ना कि यह main UV है जो कि वाइरस बैक्टेरिया को किल कर सकता है Customer rating इस product का 8.6 out of 10 है और यह product जहाँ पे थोड़ा high level of TDS है वहाँ ठीक से काम कर सकता है Next model Kent Elegant Plus है जिसमें RO, UV, UF, TDS कंट्रोल दिया हुआ है और यही Kent का standard specification है जिसके लिए Kent को जाना जाता है Kent का इस तरह का combination मतलब जिसमें RO, UV, UF, TDS कंट्रोल दिया हुआ है इसको आप versatile models बोल सकते हैं यानि कि यह किसी भी तरह का पानी में बहुत अच्छे से काम कर सकता है खास करके जहाँ पे पानी का TDS कम है वहाँ के लिए यह model लगबग कंपल सरी है Customer rating इस product का 8.6 out of 10 है सवाल आपका पैसा और आपके परिवार का health का है तो इसलिए इस वीडियो को last तक देखना बिल्कुल जरूरी है क्योंकि मैं ऐसा कुछ information इस वीडियो में देने वाला हूँ जो कि पूरा YouTube में खोज के आपको नहीं मिलेगा किसी भी product reviewer ने इस point को अभी तक reveal नहीं किया है तो बने रहे है इस वीडियो के साथ अगला model Kent Elegant Alkaline है जिसमें RO UF प्लस alkaline cartridge दिया हुआ है साथ में TDS control भी है और UV दिया गया है tank में अगर आप alkaline पानी पीना पसंद करेंगे तो ये model आपके लिए है लेकिन मेरे तरफ से एक बार और reminder कि ये low TDS water के लिए नहीं है customer rating इस product कभी 8.6 out of 10 है सभी product का best buy discount link description में आप लोगों को मिल जाएगा आप लोग चाहे तो वहाँ से जाके purchase कर सकते हैं अगर उस link से आप purchase करते हैं तो मुझे थोड़ा बहुत commission company दे देगी लेकिन आपको कोई extra cost pay करने का ज़र्रत नहीं पड़ेगा फाइनल मॉडल इस series का Kent Elegant copper जिसमें एगेन आरो यूवेफ copper cartridge, TDS control और tank में UV दिया गया है अगर आप copper infused पानी पीना चाहते हैं तो यह product आपके लिए है इस model का भी customer rating 8.6 out of 10 है वीडियो अलेडी काफी लंबा हो चुका है मैं आप लोगों को और इंतजार नहीं कराऊंगा मैं ले चलता हूँ आप लोगों को की moment के तरफ स्क्रीन पर देखिए मैं दो RO membrane का photo आप लोगों के साथ share कर रहा हूँ जिसे मैं आप clearly देख सकते हैं कि एक RO membrane छोटी है और दुसरी वाली बड़ी है तो यह छोटी वाली जो Kent RO का membrane है यह Kent Elegant में लगके आता है सारे के सारे models में जबकि बड़ी वाली जो RO membrane है वो बाकी सब Kent RO के models में लगते हैं मेरा simple सा logic यह है कि अगर RO membrane का size छोटा है तो उसका life भी कम होगा मजे की बात यह है जब भी आपको membrane को change करने का जुरत पड़ेगा तो price दोनों membrane का same है आज के date में 2700 rupees तो अगर आप Kent Elegant का membrane change करवाएंगे तो भी आपको 2700 rupees लगेंगे और दुसरे model का भी अगर आप membrane change करवाएंगे तो भी आपको 2700 rupees लगेंगे अगर आप मेरे logic से agree करते हैं तो comment में बताइए अगर आप agree नहीं भी करते हैं तो भी comment करके बताइए अब आपका एक natural सा question हो सकता है तो फिर Kent Elegant खरी दे या नहीं खरी दे Kent Elegant आप कभी खरी सकते हैं अगर आपका water consumption कम हो मतलब छोटा family हो कम पानी की जुरुत पढ़ती हो तो आप इसको ले सकते हैं वरना मैं alternative products description में दे दिया हूं जिसका की price लगबग same है आप वहां से जाके उन products में से किसी एक को purchase कर सकते हैं मैं उमीद करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो एक like जरूर दे दीजिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लिजिए फिर मिलते हैं अगला एक वीडियो के साथ तब तक के लिए नमशकार जैहिन stay safe